आज आपके साथ शेटरन का पेंडिंग खर्मा से रिलेटेड बात शेयर करना चाहेंगे देखिए शनी आपका कहीं पे भी वक्री हो कहीं पे भी या तो ब्रेकिट से हम कहते हैं लिख पी लेते हैं वक्री हो रेट्रोग्रेट हो इसका क्यारत है you have a lot of pending कर्मा caring from the previous word बड़े easy way में समझे पिछले जनम में आप 12th में थे आपने pre-board पास कर लिया था और इस जनम में आने से पहले आप pre-board के बाद final exam से पहले देथ हो गई अगर आप पिछले जनम में भी होते है pre-board में मैंनत करी final में भी मैंनत करी आपने तभी पास होते होंगे न अब इस जनम में वापिस आपको pre-board भी देना और final exam भी देना final exam भी देना clear है तो जब भी कुंडली में किसी भी भाव में शनी वकरी हैं तो आपको जो है काम करना है double shift में payment मिलेगी single shift की you have to do lot of work too much hard work मैंने एक और एक तो ये मैं अच्छी सी बात share कर रहा हूँ दूसरा ये भी मैंने देखा है कि शनी से पंचम में कहीं बे भी शनी हूँ वहाँ से देखिए पंचम में कोई ग्रे बैटे है चाहे शुक्र बैठा है ब्रस्पती बैठा है कोई बैठा है वो भी आपके पेंडिंग करम है पूरू जनम के उनकी भी पेमेंट करनी है आपको तो ये इस तरह से देखने का परयास करें वक्री शनी के वक्री शनी मैटीरियलिस्टिक लाइफ के लिए टफनेस देता है लेकिन अगर ये ही आप नौन मैटीरियलिस्टिक अध्यात में जुडेंगे तो शनी आपको उचाईयों पर ले जाएगा वो ही शनी है रेट्रो ग्री वक्री है लेकिन उचाईयों पर ले जैगा अगर आप मैटीरियलिस्टिक लाइफ से जुडे हैं तब आपको बहुत मेनद कराएगा ठीक है धन्यावाद